Welcome to my YouTube channel area of knowledge by C S K. इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों के पास मौर्य राजवंश के इतिहास के बारे में कुछ जानकारी को लेकर के आए हैं और नेक्स्ट जानकारी आपको अगले वीडियो में दे दी जाएगी। मेरा इस वीडियो को देखने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि आप कृपया कर हमारे महाजनपद के बारे में जो वीडियो दिया गया है मेरे द्वारा उसको देख लें। उसको देखने के बाद आप लोगों को महाजनपद के बारे में पूरी तरह से याद हो जाएगा कि कौन सा क्षेत्र कहाँ कहाँ है। और उसके बाद आप लोगों को जब यह मौर्य राजवंश पढ़ाया जाएगा तो यह बहुत अच्छा तरह से समझ में आएगा कि मगध कहाँ है और कहाँ से राजवंश, इस राजवंश का उदय हुआ और कहाँ तक फैला। आगे बढ़ने से पहले आप हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और जितना हो सके आप अपने हिसाब से शेयर कर दें। जब बात करते हैं मगध के उत्कर्ष का, तो उस समय हुआ क्या कि आगे चल कर के कई राजवंश आए, जिसमें सबसे पहला हर्यक राजवंश, दूसरा शिशुनाग, फिर नंद वंश आया। नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद थे और उन्होंने ही विष्णुगुप्त, जिनका अन्य नाम कौटिल्य और चाणक्य भी था, तो चाणक्य के अपमान के कारण चाणक्य जो है क्रोधित होकर उसी समय उन्होंने प्रण लिया था कि मैं नंद वंश को पूरी तरह से समाप्त कर दूंगा। और आगे चल कर के ये चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर किस तरह से नंद वंश को समाप्त किए और चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश का स्थापना किया। दोस्तों, हम इस चीज़ को देखते हैं और आगे मैप के थ्रू हम समझने का प्रयास करेंगे कि कौन सा क्षेत्र कहाँ कहाँ था और ये चंद्रगुप्त मौर्य जो है कहाँ तक के क्षेत्र को अपने अधीन किया था। आगे जब हम अशोक के बारे में बताएंगे तो वहाँ पता चलेगा कि अशोक के समय लगभग पूरी तरह से भारत उसके कब्जे में था और एक अखंड भारत जो है उसका विशाल क्षेत्र था, जो कि आपको मैप के थ्रू समझा दिया जाएगा। तो दोस्तों, देर न करते हुए हम अपने इस वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यह जो है चंद्रगुप्त मौर्य के समय जो मौर्य वंश का स्थापना हुआ था, इसका जानकारी का स्रोत हमें कहाँ कहाँ से मिलता है। इसका एक साहित्यिक स्रोत है और पुरातात्विक स्रोत। जब पुरातात्विक स्रोत की बात करते हैं तो अशोक के अभिलेख, भवन, स्तूप, गुफा, मृदभांड इत्यादि मिलते हैं। जूनागढ़ का जो है अभिलेख, उसके बारे में भी हमको जानकारी मिला है। तो इसमें से इस समय का अक्सर मिला है क्या कि ये अशोक के समय का अच्छी खासी जानकारी यहाँ से हमको मिला है, जिसमें आपको अशोक के अभिलेख, खास करके अशोक के बारे में बताया गया। वहाँ से अभिलेख से हमको पता चलता है कि जैसे कला, साहित्य इत्यादि का वहाँ कैसा था। यहाँ देख लीजिए आप इस मैप के थ्रू देख सकते हैं कि अशोकाचे शिलालेख हो गया, स्तंभ लेख हो गया और अशोक का साम्राज्य के बारे में। तो इसको उतना अच्छा से हमको अभी नहीं ध्यान देना है, जो कि अशोक के बारे में जब पढ़ेंगे तो वहाँ देखना है। जब साहित्यिक स्रोत की बात करते हैं तो चाणक्य के द्वारा लिखा गया अर्थशास्त्र जो है, जिसमें सप्तांग सिद्धांत दिया गया था, मतलब राजा के सात कार्यों का वर्णन किया गया था, इसी के कारण जो है सप्तांग सिद्धांत के कारण ही अर्थशास्त्र को राजनीतिक विषय का एक महत्वपूर्ण पुस्तक माना जाता है। मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया एक इंडिका था, ये मेगास्थनीज यूनानी थे, इसके बारे में भी हम आगे देखेंगे। उसके बाद पुराण तथा बौद्ध जैन ग्रंथ जो है, इन सब में भी इसकी जानकारी मिलती है। मुद्रा राक्षस से भी हमको मौर्यकालीन जानकारी मिलती है। अब देखिए दोस्तों, स्थापना के बारे में आप लोगों को पता ही होगा कि इसके बारे में ये चंद विष्णुगुप्त जो थे कौटिल्य, उनका जो अपमान हुआ था तो उसके बाद उन्होंने प्रण लिया और आगे चल कर के जो है अपना एक शिष्य तैयार किए जो चंद्रगुप्त मौर्य के नाम से जाना जाता था। उन्होंने ही मौर्य राजवंश का स्थापना किया। तो दोस्तों, इस डायग्राम को आप लोग अपने कॉपी पे नोट कर ले और इसको देखते रहे। अगर आप इतना कर लिए तो आपको लगभग पूरी तरह से चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानकारी मिल जाएगी। इसके अलावा आपको और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए दोस्तों, जब हम यहाँ देखते हैं तो क्या है कि धनानंद जो है मगध में यह नंद वंश का एक शासक था। अब 322 बीसी में क्या हुआ था, धनानंद को हरा करके चंद्रगुप्त मौर्य जो है राजा की गद्दी को ले लिया, जो कि 322 से दो बीसी तक रहे। उसके बाद क्या है कि अगर हम चंद्रगुप्त मौर्य का जो है जीवन काल की बात करें तो 345 ईसा पूर्व से दो ईसा पूर्व तक इन्होंने राज किया, मतलब दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व तक राज भी किया प्लस जीवित भी रहा। अगर इसकी मृत्यु की बात करते हैं तो कर्नाटक का जो है श्रवण बेलगोला, कर्नाटक में श्रवण बेलगोला एक जगह है, वहाँ पे उपवास के दौरान जैन धर्म ग्रंथ में होता क्या है, जैन धर्म के लोग, ये लोग उपवास का इसका एक तरीका होता है कि फास्टिंग रह के अपना प्राण त्यागते हैं। तो इसी के समय अगर हम बात करें तो ये जैन धर्म का शिक्षा जो है भद्रबाहु एक जैन धर्म गुरु थे, उनसे लिए थे। अब जब यहाँ हुआ क्या कि यूनानी साहित्य में दो नाम देखा गया, सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस। सेंड्रोकोटस जो है जस्टिस और स्ट्रेवो के द्वारा इस नाम का वर्णन किया गया था, जबकि एंड्रोकोटस जो है यह एम्पियानस और प्लूटार्क के द्वारा वर्णन किया गया था।
तो इन दोनों के बारे में तो वर्णन था, लेकिन किसी को पता नहीं था कि ये किसके लिए है। तो विलियम जोन्स जो है, ये विलियम जोन्स को देख लीजिए दोस्तों, विलियम जोन्स जो है इन्होंने ही सर्वप्रथम इस बात की पुष्टि की कि सेंड्रोकोटस और एंड्रोकोटस जो है चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में कहा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य को ही इन दोनों नामों से जाना गया है। और विलियम जोन्स की जब बात करते हैं तो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में इन्होंने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। इस चीज़ को आप जीके की दृष्टि से याद रखिएगा। अब देखिए दोस्तों, ये एम्पियानस और प्लूटार्क जो हैं, एम्पियानस और प्लूटार्क जो हैं, इनमें से प्लूटार्क जो है 500 हाथी उपहार, इसको ध्यान रखिएगा, 500 हाथी उपहार का वर्णन किया था। ये आगे चल करके आपको क्लियर होगा कि 305 बीसी में जो युद्ध हुआ था उसमें जा कर के क्लियर होगा। दूसरा बात क्या है कि एम्पियानस जो है सेल्यूकस निकेटर तथा चंद्रगुप्त के बीच जो युद्ध हुआ था 305 ईस्वी में, उसके बारे में वर्णन किया था। अगर पूछ दे कि ये चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस निकेटर के बीच के युद्ध का वर्णन किसने किया था, एम्पियानस ने। अब देखिए दोस्तों, हम चलते हैं इस युद्ध के बारे में जो कि सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच लड़ा गया एक युद्ध था। यहाँ बात यह था कि 305 बीसी में यह युद्ध लड़ा गया था। युद्ध के पश्चात एक संधि हुई थी। संधि के थ्रू क्या हुआ था कि सेल्यूकस निकेटर को 500 हाथी दान मिला था। किसके द्वारा? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। इसी 500 हाथी हाथी का जो दान मिला था ये सेल्यूकस निकेटर को, इसी का वर्णन प्लूटार्क ने किया था। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अब जब चंद्रगुप्त मौर्य की बात करते हैं तो इस संधि के थ्रू चंद्रगुप्त मौर्य को क्या क्या मिले, तो हेलेना जो थी, कार्नेलिया इसका नाम था, कार्नेलिया भी और हेलेना दोनों नाम उसी का था, जो कि सेल्यूकस निकेटर की पुत्री थी। तो सेल्यूकस निकेटर की पुत्री हेलेना या कार्नेलिया जो है उससे विवाह चंद्रगुप्त मौर्य का तय हुआ। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य को क्या दिया, काबुल, कंधार, हेरात और मकरान। काबुल, कंधार, हेरात और मकरान, ये सब इलाका जो है चंद्रगुप्त मौर्य को दिया गया सेल्यूकस निकेटर के द्वारा। उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक यूनानी राजदूत मेगास्थनीज को भी अपॉइंटमेंट किया गया। यह मेगास्थनीज वही है जिन्होंने इंडिका पुस्तक की रचना की। तो दोस्तों आप लोगों को यहाँ तक तो पता चल गया। आप लोगों को एक चीज़ याद रखिएगा कि जैसे ये चंद चाणक्य जी जो थे उन्होंने अर्थशास्त्र की जो रचना की थी वो एक राजनीतिक विषय का पुस्तक था। और इनका नाम जो है चंद्रगुप्त नहीं, चाणक्य का नाम विष्णुगुप्त कौटिल्य भी था, तो ये याद रखना है। उसके बाद ये जानकारी का स्रोत तो आप समझ गए हैं, इसके जानकारी का स्रोत क्या क्या है। अब आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, हम देखते हैं कि यह साम्राज्य का विस्तार के बारे में बताया गया है कि कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। इसको आप नोट कर लें।
देखिए दोस्तों, इसका चंद ये जो साम्राज्य था मौर्य साम्राज्य, इसका सर्वाधिक विस्तार जो है अशोक सम्राट के समय हुआ था। इन सबको आप नोट कर सकते हैं। और हम यहाँ देखते हैं कि अशोक सम्राट के समय इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक था। अगर आप गौर करें तो ये जो है आपका अफ़गानिस्तान का इलाका है, जो कि ये हिमालय के के आसपास का क्षेत्र है। हिमालय, उत्तर में हिमालय अफ़गानिस्तान से लेकर के दक्षिण में लगभग कर्नाटक तक, और यहाँ पे आपको बंगाल का पूरा क्षेत्र आ जाता है। और इधर पूरी तरह से ये यह पूरा क्षेत्र जो है अशोक के समय का है। अशोक के समय का मौर्यकाल जो है, मौर्यकाल के दौरान जितना भी मतलब वृद्धि हुआ था वो सब मिला करके इतना था। अब देख लीजिए दोस्तों, इसको सिर्फ ध्यान रखना है। अगर आप महाजनपद के बारे में देख लिए होंगे अच्छी तरह से तो आप इससे आइडिया लगा सकते हैं कौन-कौन से महाजनपद इनके अंतर्गत था। लगभग सोलह महाजनपद जो है, लगभग क्या सोलह का सोलह महाजनपद ये मौर्य काल के समय इसके अधीन था। अब देखिए दोस्तों, विविध परमाणु आलोचनात्मक समीक्षा के बाद चंद्रगुप्त, हाँ ये चीज़ आप एक चीज़ याद रखिएगा कि ये चंद्रगुप्त मौर्य जो है इसके वंश के बारे में, इसके कुल के बारे में जो है विवादित था कि मतलब ये जो है बौद्ध धर्म ग्रंथ और जैन धर्म ग्रंथ का कहना था कि ये जो है क्षत्रिय है, जबकि ब्राह्मण ग्रंथ और ये मुद्रा राक्षस जो है विशाखदत्त के द्वारा लिखा गया मुद्रा राक्षस, इनमें ऐसा कहा गया है कि ये वृषभ यानी कि क्षुद्र है। तो आगे चल कर के कई प्रमाणों और आलोचनात्मक समीक्षा के बाद यह तर्क निर्धारित हुआ कि यह जो है ना मौर्यन वंश का क्षत्रिय था। इसका पिता जो है मौर्यन नगर के प्रमुख थे। सिकंदर के मृत्यु के बाद सेल्यूकस का उत्तराधिकारी बना। ये सबको आपको ध्यान में रखना है। और ये जो है आपको 305 ईस्वी का जो है युद्ध हुआ था, इसके बारे में आप लोगों को बता ही दिए हैं, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य ने पश्चिमोत्तर भारत के यूनानी शासक सेल्यूकस निकेटर को पराजित किया था। इसमें हेरात, कंधार था, मकराना था और काबुल, ये सब क्षेत्र को जो है ये इसको सौंपा गया था संधि के पश्चात चंद्रगुप्त मौर्य को। अब देखिए दोस्तों, हम जिस जब चंद्रगुप्त मौर्य की बात करते हैं, अभी तो हम मैप देखे थे पूरा मौर्य शासक का, मतलब मौर्य काल का जो है भारत को देखे थे। जब चंद्रगुप्त मौर्य की सिर्फ बात करते हैं तो आपको बता दें कि चंद्रगुप्त मौर्य यहाँ मगध से प्रारंभ होता है मौर्य साम्राज्य। इस समय चंद्रगुप्त मौर्य जो है यही प्रारंभ करने वाले थे। तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में उन्होंने गद्दी को संभाली थी और यह पश्चिम उत्तर की ओर यानी कि उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ना स्टार्ट किया और इधर जाते जाते लगभग इस क्षेत्र को ये यह वाला क्षेत्र जो है उस समय चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन था। यह वाला क्षेत्र चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन था। परंतु जब 305 ईस्वी में, ईसा पूर्व में 305 ईसा पूर्व में इससे युद्ध हुआ था सेल्यूकस निकेटर से, तो आपको बताए हैं कि संधि के थ्रू हिरात, कंधार, बलूचिस्तान, उसके बाद मकराना, ये वाला क्षेत्र भी चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिया गया। यानी कि अगर हम ओवरऑल कह सकते हैं तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय जो है लगभग बहुत सारा साम्राज्य इसमें आ चुका था। और अगर आप महाजनपद का वीडियो देखे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि लगभग देखिए 16 महाजनपद में ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर आ चुका था, जिसमें कि आपको एक महाजनपद यहाँ जो है इस क्षेत्र का बचा हुआ है जो कि इसके अधीन नहीं आया था। इसमें हम आगे देखते हैं तो ये सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह जो है चंद्रगुप्त से करवाया था। बस इतना चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में है। आगे के वीडियो में हम आप लोगों के लिए लाएंगे कि बिंदुसार के बारे में, कि बिंदुसार जो है वो अपने शासनकाल में क्या किए, फिर अशोक के बारे में। तो दोस्तों आप हमारे इस यूट्यूब चैनल से बने रहें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जितना हो सके शेयर करते रहें।